Hello everyone, this is Professor MH और आज के इस वीडियो में we will discuss Financial Accounting TYBCOM April 2023 में Internal Reconstruction का क्वेश्चन पूछा गया था, question number 4B Damayanti Limited। ये वीडियो TYBAF के लिए भी एप्लीकेबल है और जो प्रोफेशनल कोर्स में इस ये टॉपिक कवर किया गया है उसके लिए भी एप्लीकेबल है। तो 10 मार्क के लिए जो TYBCOM में क्वेश्चन पूछा गया था उसको कैसे सॉल्व करना है लॉजिकली, वो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो इससे पहले दो तीन वीडियो आ चुकी है। पहला meaning of Internal Reconstruction basic introduction हुआ था। फिर हम लोग ने देखा था टाइप ऑफ क्वेश्चन, कौन से कौन से टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं। फिर हम लोग ने देखा था कि लॉजिक क्या है क्वेश्चन को सॉल्व करने का, वो देखना बहुत ज़रूरी है। वो लॉजिक आप देख के आएंगे तभी आपको ये क्वेश्चन समझेगा। लेकिन यहाँ पे भी हम लोग वो लॉजिक का एक्सप्लेनेशन देंगे और फिर क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन दिया है कि the following is the balance sheet of Damayanti Limited on thirty first March. एक बैलेंस शीट दिया है। फिर बोला है the following scheme of reconstruction was submitted and approved by the court. Court ने अप्रूव कर दिया है कि भाई आप Internal Reconstruction कर सकते हो और कुछ एडजस्टमेंट दिया है। देखो, पहला प्रेफरेंस शेयर से रिलेटेड है, दूसरा इक्विटी शेयर से रिलेटेड है, तीसरा फिक्स्ड एसेट्स और प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट। तो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट किससे रिलेटेड होता है? डेटर से रिलेटेड होता है, राइट। तो डेटर का आ जाएगा इसमें। और फिर investment, miscellaneous expenses, goodwill written off, इसके बारे में दिया है इन्फॉर्मेशन, वो हम लोग देखेंगे, ठीक है। और लास्ट में आपको क्या निकालने बोला है? लास्ट में आपको क्या निकालने बोला है? Pass give journal entry for the above scheme of reconstruction of Damayanti Limited. तो Damayanti Limited का आपको इंट्रोडक्शन निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ये देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को कि कैसे इसको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसका फॉर्मेट ड्रॉ कर लेंगे। तो फॉर्मेट में क्या है, in the books of Damayanti लिखना है। फिर हमें क्या लिखना है, इसको थोड़ा बड़ा कर लेते तो आपको दिखेगा। फिर हमें लिखना है जर्नल एंट्री। जर्नल एंट्री का फॉर्मेट आपको पता है, डेट लिखते हैं, particular debit amount credit amount, ये हम लोग इलेवेंथ से सीखते आ रहे हैं, ठीक है। इतना फॉर्मेट ड्रॉ कर लेना है। फिर हमें क्या निकालना था वो देख लेते हैं। तो हमें निकालना था journal entry of above scheme. तो मैंने आपको बताया था, जो मैंने इंट्रोडक्शन लेक्चर लिया था कि टाइप ऑफ क्वेश्चन में जब आपको जर्नल एंट्री पूछा जाएगा तो आपको कैपिटल रिडक्शन अकाउंट भी बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो, मैं साइड में कैपिटल रिडक्शन अकाउंट बनाएंगे, पहले जर्नल एंट्री कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद इसको बनाने का, अ, ट्राई करेंगे। तो सबसे पहले debit credit particular amount particular amount.
ये इस तरीके का कैपिटल रिडक्शन अकाउंट बनेगा, ठीक है। ये बनाना है, रफ में बनाना है क्योंकि इसके ऊपर मार्क्स नहीं है। मार्क्स किसके ऊपर है? जर्नल एंट्री के ऊपर है। तो जर्नल एंट्री का फॉर्मेट आपको यहाँ सामने दिख रहा है, राइट। तो ये आपका जर्नल एंट्री का फॉर्मेट हो गया। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। अब क्वेश्चन में क्या होगा, बहुत टाइप की जर्नल एंट्रीज आएंगी। अब अपने को कैसे पता चलेगा कौन सी जर्नल एंट्री पहले पास करे? तो अगर आपको ये चैप्टर में पूरा हंड्रेड परसेंट अपना देना है तो याद रखना इक्विटी, प्रेफरेंस और एक ये डिबेंचर, कभी-कभी क्रेडिटर भी आता है, लेकिन मोस्टली इक्विटी, प्रेफरेंस और डिबेंचर, ये तीनों को आपको एडजस्टमेंट नहीं करना है। याद रखना ये बात, आपको ये तीन एडजस्टमेंट नहीं करने हैं। इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर्स और डिबेंचर के एडजस्टमेंट आपको बाद में करने हैं, सबसे लास्ट में। क्यों करने हैं मैं आपको बताता हूँ। पहला एडजस्टमेंट उसी का है तो अभी नहीं करेंगे इसको। इक्विटी शेयर्स का सेकेंड है, नहीं करेंगे। हम लोग स्टार्ट करेंगे फिक्स्ड एसेट से, क्योंकि ये छोटे-छोटे होते हैं, एक-एक मार्क के लिए फटाफट आपको मार्क्स मिल जाएंगे। तो let's start with the fixed assets कि एप्रिशिएटेड बाय 25%। तो आपको मैंने बताया था कि जनरल एंट्री अगर आपको समझना है तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स था, इसका अलग से मैंने वीडियो बनाया है, ये आपको समझना है। तो क्या करना है, लेट्स स्टार्ट. सबसे पहला आपको जो एडजस्टमेंट दिया है वो पहले फाइंड आउट करो एसेट से रिलेटेड है कि लायबिलिटी। तो सबसे पहले ये fixed asset appreciated by 25%, तो ये एसेट से रिलेटेड है, बराबर है। और एसेट क्या होता है, डेबिट होता है। लायबिलिटी क्या होती है, क्रेडिट होता है। ये देखो हम लोग ने यहाँ देखा था, asset shows debit balance, liability shows credit balance. फिर से बोलता हूँ, ऑलरेडी एक 10 मिनट का वीडियो मैंने इसके ऊपर बनाया है, वो एक बार आप देख लेंगे तो आपको और ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। वैसे यहाँ पे हम लोग रिपीट करेंगे। तो ये एसेट है, तो पहला एडजस्टमेंट करने से पहले आपको ये फाइंड आउट करना है कि वो एसेट से रिलेटेड है कि लायबिलिटी। तो एसेट से रिलेटेड है, फिर चेक करने का अप हो रहा है कि डाउन हो रहा है। यहाँ पे मैंने बताया था इंक्रीज हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो आप देखेंगे एप्रिशिएटेड, एप्रिशिएटेड का मतलब अप होता है, राइट। तो देखो यहाँ पे any increase up same effect, तो डेबिट को डेबिट करो, क्रेडिट को क्रेडिट करो। तो हमारा क्या है, एसेट है, एसेट मतलब डेबिट है, तो डेबिट को डेबिट करना पड़ेगा, बराबर है। देखो ना, any increase same effect, debit को डेबिट, क्रेडिट को क्रेडिट। तो हम लोग ने पहला फाइंड आउट किया फिक्स्ड एसेट्स है, एसेट से रिलेटेड है, एसेट डेबिट होता है। फिर हम लोग ने फाइंड आउट किया अप हो रहा है कि डाउन हो रहा है, तो एप्रिशिएटेड मतलब अप हो रहा है, तो डेबिट को क्या करेंगे आप, डेबिट करेंगे। तो एंट्री कैसे बनेगी, ध्यान से देखो एंट्री कैसे बनेगी। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे नंबर वन और लिखेंगे फिक्स्ड एसेट्स है ना, डेबिट हो रहा है तो डेबिट में लिखेंगे फिक्स्ड एसेट्स अकाउंट डेबिट। अब समझ में आया कितना डेबिट, 25%। तो निकालो ना 70 लाख का, सॉरी 7 लाख का 25% निकालो, तो 7 लाख का 25% आएगा 1,75,000। ये देखो 7 लाख इंटू 25% कितना आएगा, 1,75,000।
समझ में आया? जर्नल एंट्री का एक पार्ट समझा। अब देखो डेबिट लिखा है तो अब क्रेडिट में भी कुछ आएगा ना, तो क्रेडिट में क्या लिखने का? टू कैपिटल रिडक्शन लिख देने का, और नरेशन लिखने का बीइंग फिक्स्ड एसेट एप्रिशिएटेड। तीन वर्ड से ज़्यादा नरेशन नहीं होना चाहिए। अब बोलेंगे सर ये कैपिटल रिडक्शन अकाउंट कैसे आया? तो आपको देखो ये मैंने बताया था इंपॉर्टेंट पार्ट कि एनी इंक्रीज और decrease is adjusted through capital reduction. मतलब कोई भी इंक्रीज हो, कोई भी डिक्रीज हो, कोई भी अप एंड डाउन हो, वो एडजस्ट किसके थ्रू होता है? Capital reduction. तो हमें तो ये पता चल गया कि भाई हमारा फिक्स्ड एसेट था, एप्रिशिएटेड हो रहा है तो अप हो रहा है, तो ये किसके थ्रू एडजस्ट होगा? कैपिटल रिडक्शन। तो to capital reduction one lakh seventy five thousand. समझ में आया? एकदम सिंपल एंट्री है। अब साथ ही साथ हम लोग क्या करेंगे, ये कंफ्यूजन ना हो, कैपिटल रिडक्शन भी बनाएंगे। अब कैपिटल रिडक्शन कैसे बनेगा? तो एकदम सिंपल है। देखो कैपिटल रिडक्शन सर्च करो, कैपिटल रिडक्शन क्या हो रहा है? डेबिट हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है? टू मतलब क्रेडिट होता है, तो क्रेडिट है ये साइड, ये साइड क्रेडिट है, तो क्रेडिट में जाने का, लिखने का बाय फिक्स्ड एसेट्स, और कैपिटल रिडक्शन के सामने जो अमाउंट है ना वो लिख लेने का one lakh seventy five thousand. आ रही बात समझ में? एकदम सिंपल है, कुछ भी नहीं है। देखो दूसरा एंट्री करते फटाफट तो आपको और समझ में आएगा। सेकंड पार्ट बोला है provision to be made for doubtful debt. तो ये डाउटफुल डेट किससे रिलेटेड होता है? डेटर से रहता है कि नहीं? डेटर से रिलेटेड रहता है। अब डेटर्स इसमें सर्च करो क्वेश्चन में है क्या, तो डेटर आपको यहाँ पे नहीं दिया। अगर इस तरीके से डेटर नहीं दिया रहेगा ना तो हमेशा जो अदर होगा ना, अदर, इसको लेने का डेटर। तो अब डेटर के ऊपर फाइव परसेंट क्या करना है आपको? डेटर के ऊपर फाइव परसेंट आपको प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट करना है। तो सबसे पहले फाइंड आउट करो एसेट से रिलेटेड है कि लाइबिलिटी। तो एसेट से रिलेटेड है, एसेट पहला स्टेप, एसेट की लाइबिलिटी फाइंड आउट करो तो एसेट है, एसेट क्या होता है? डेबिट होता है, बराबर है। यहाँ देखा था एसेट क्या होता है? ऑलवेज शोज डेबिट बैलेंस, हो गया, यस और नो। तो एसेट डेबिट है। अब फाइंड आउट करो अप है कि डाउन है। तो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट ये आरडीडी होता है, आरडीडी, आरडीडी आपने इलेवन ट्वेल्थ में भी किया, आरडीडी लेस होता है, लेस होता है मतलब डाउन करना पड़ेगा। तो एनी अप और डाउन, तो एसेट है डेबिट है, तो अब इसको लेस करेंगे तो क्या आएगा? क्रेडिट होएगा। तो देखो any decrease down opposite effect, debit को क्रेडिट, क्रेडिट को डेबिट। तो अपना क्या है? डेबिट है ना, तो डेबिट को डाउन करना है तो क्या करेंगे? क्रेडिट। और क्रेडिट कैसे लिखते हैं? टू से लिखते हैं। तो देखो एंट्री कैसे आएगी, तो हम लोग लिखेंगे to other current asset, amount कितना आएगा? फाइव परसेंट। निकालो फाइव परसेंट कैसे आया, एक लाख का पाँच परसेंट है ना। अदर करंट एसेट को हम लोग डाउटफुल डेटर लेंगे क्योंकि डेटर अलग से नहीं दिया है। तो एक लाख का पाँच परसेंट निकालो, तो एक lakh into five divide by hundred कितना आया?
फाइव थाउजेंड आया। टू करंट एसेट। अभी बोले सर ऊपर पहले आपने डेबिट लिख दिया, आप क्रेडिट लिख रहे हो पहले, तो आपको क्या फाइंड आउट करना है, जनरल एंट्री एक डेबिट से बनती है, क्रेडिट से बनती है, तो दोनों में से एक फाइंड आउट करो, दूसरा अपने आप निकलता है। तो इसमें अपने को क्रेडिट मिला तो क्रेडिट पहले लिख दो ना, टू अदर करंट एसेट। और आपको मैंने अभी बताया था इसमें कि कोई भी इंक्रीज और डिक्रीज होता है वो किसके एडजस्टेड थ्रू होता है, कैपिटल रिडक्शन से। तो कैपिटल रिडक्शन लिखने का, तो यहाँ पे लिख देने का। अब ये क्रेडिट में लिखा है तो क्रेडिट में नहीं लिख सकते, तो ऊपर क्या करने का, डेबिट। तो capital reduction account debit five thousand. Narration में लिखने का बीइंग प्रोविजन मेड, तीन वर्ड से ज़्यादा नरेशन नहीं लिखना है। आ रही बात समझ में, यस और नो? ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन है, थोड़ा थोड़ा आपको ग्रिप आते रहेगा, लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे तो आपको पूरा ग्रिप आ जाएगा कि करना कैसे। फिर आते हैं नेक्स्ट पे, ये एडजस्टमेंट हो गया। अब क्या दिया है, इन्वेस्टमेंट दिया है, miscellaneous expense and goodwill written off दिया है। ये तीन चीज़ को आपको रिटर्न ऑफ करना है, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट को रिटर्न ऑफ करना है, फिर किसको रिटर्न ऑफ करना है आपको, मिसलेनियस एक्सपेंसेस और गुडविल को। तो अब मैंने जो नोट दिया था उसमें जाओ। अब रिटर्न ऑफ का मतलब क्या है, तो देखो एक वर्ड दिया है राइट ऑफ। राइट ऑफ का वर्ड होता है हटा दो, हटा दो मतलब डाउन करने का है, तो इनको हटाना पड़ेगा। राइट ऑफ का मतलब हटाना पड़ेगा, हटाना मतलब डाउन करना है। तो ये तीनों चीज़ दिए हैं देखो अपने पास, इन्वेस्टमेंट भी दिया है, मिसलेनियस भी दिया है। मिसलेनियस का मतलब एग्जाम्पल अगर देखेंगे आप, मिसलेनियस में प्रिलिमिनरी एक्सपेंस ये सब आ जाता है, ठीक है। तो ये आपका हो गया। तो इन्वेस्टमेंट है, प्रिलिमिनरी है और गुडविल, इनको क्या करना है, हटाना है। तो सबसे पहले फा-, फाइंड आउट करो एसेट है कि लायबिलिटी। तो एसेट है, एसेट डेबिट होता है। अब डेबिट को डाउन करना है, डाउन करेंगे तो क्या आएगा, चेक करो, एनी डिक्रीज और डाउन अपोजिट इफेक्ट, डेबिट को क्रेडिट, क्रेडिट को डेबिट। तो डेबिट है तो डेबिट को क्या करेंगे आप, क्रेडिट। तो ये तीनों को क्या करना है, क्रेडिट करना है। इन्वेस्टमेंट को क्रेडिट करना है, मिसलेनियस एक्सपेंसेस को क्रेडिट करना है, गुडविल को क्रेडिट करना है। तो कैसे एंट्री आएगी ध्यान से देखो। थर्ड एंट्री क्रेडिट करना है, तो क्रेडिट कैसे करोगे, टू से लिखने का, तो टू इन्वेस्टमेंट। फिर दूसरा क्या था, फिर दूसरा क्या था, मिसलेनियस एक्सपेंसेस और गुडविल। तो मैंने क्या किया है, एक एक करके एंट्री पास किया है। पहले इन्वेस्टमेंट का किया है तो टू इन्वेस्टमेंट, कितना राइट ऑफ करना है, पचास हज़ार, ठीक है। और एनी अप और डाउन किधर से जाता है, कैपिटल रिडक्शन से, being investment return off. Same way में फोर्थ वन है, अब दोनों को साथ में करते हैं, गुडविल और इसको, समझ में आया। तीनों को भी साथ में कर सकते थे आप, ऐसा कुछ नहीं है, आप कर सकते हो। तो दोनों का है तो टू गुडविल, एसेट है डेबिट है, डेबिट को डाउन करेंगे तो credit, to goodwill, to प्रिलिमिनरी। समझ में आया? दोनों एसेट हैं, एसेट डेबिट होता है, डेबिट को डाउन करेंगे तो क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। तो टू गुडविल टू प्रिलिमिनरी। और कोई अप और डाउन होता है तो कहाँ से जाता है, कैपिटल रिडक्शन से। अमाउंट डाल दो, गुडविल का कितना है पचास, प्रिलिमिनरी का पचास, तो दोनों का पचास पचास कितना हो गया, एक लाख हो गया, एक लाख। नीचे लिख देंगे बीइंग गुडविल और प्रिलिमिनरी रिटर्न ऑफ। तीन वर्ड से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब बोलेंगे सर यहाँ तो चार पांच वर्ड आ गए, अरे गुडविल और दोनों साथ में किया ना तो ये एक वर्ड हो गया, तो बीइंग गुडविल और प्रिलिमिनरी रिटर्न ऑफ। ठीक है, अब इसका पोस्टिंग मैंने नहीं बताया, पोस्टिंग कर लेते साथ में ही करने का। पहले वाले का क्या था, capital reduction account debit to current asset, other current asset, तो ये डेबिट हो रहा है ना, तो कैपिटल रिडक्शन के डेबिट में जाओ। ये जो होएगा ना कैपिटल रिडक्शन जो होएगा वो देखने का। यहाँ पे क्रेडिट हुआ था तो क्रेडिट में गए थे, यहाँ डेबिट हो रहा है तो डेबिट में जाओ, तो ये डेबिट हो रहा है देखो, तो डेबिट में जाओ और लिखो टू अदर करंट एसेट, और अमाउंट कितना आएगा पचास हज़ार। अमाउंट ये वाला नहीं लिखने का, अमाउंट ये वाला लिखने का, कैपिटल रिडक्शन के सामने वाला लिखने का। सेम वे में इधर देखो capital reduction account debit to investment, तो फिर डेबिट हो रहा है तो यहाँ पे लिखेंगे टू इन्वेस्टमेंट, अमाउंट कितना आएगा पचास हज़ार, कैपिटल रिडक्शन के सामने पचास, कैपिटल रिडक्शन के सामने वाला लेने का। फिर नीचे देखो कैपिटल रिडक्शन अकाउंट डेबिट और ये दोनों क्रेडिट हो रहे हैं, तो डेबिट में जाके ये दोनों का नाम लिख देंगे और अमाउंट कितने आएंगे पचास पचास। अभी बोले सर कैपिटल रिडक्शन के सामने वाला लिखने का, तो कैपिटल रिडक्शन के सामने वाला तो एक लाख है, यस एक लाख है, लेकिन उसकी एंट्री पास करने में दो का नाम लिखा है ना, तो दोनों के सामने का टोटल भी तो एक ही लाख हो रहा है, तो एक लाख लिखने का। आई बात समझ में, यस और नो? तो इस तरीके से एंट्री पास करते हैं। तो आपके ये दोनों एडजस्टमेंट हो गए। अब ये वाले एडजस्टमेंट करने का, अब सबसे इजी कौन सा लग रहा है, जो छोटा है वो लेने का, इक्विटी शेयर वाला ले लेने का। तो equity shares of hundred each fully paid were reduced to denomination of, हम अब एडजस्टमेंट किस कौन सा करने जा रहे हैं, इक्विटी शेयर्स का करने जा रहे हैं। तो पहला फाइंड आउट करो इक्विटी शेयर लायबिलिटी है कि एसेट, पहला स्टेप। तो लायबिलिटी है, लायबिलिटी क्या होता है, क्रेडिट होता है, बस। अब फाइंड आउट करने का रिड्यूस, अप है कि डाउन है। पहला क्या फाइंड आउट करने का, एसेट है कि लायबिलिटी है। दूसरा क्या फाइंड आउट करने का, अप है कि डाउन है। तो रिड्यूस हो रहा है तो डाउन हो रहा है, तो क्रेडिट है। तो यहाँ पे जाके देखो एनी डिक्रीज डाउन करेंगे तो अपोजिट इफेक्ट पास करना पड़ेगा, डेबिट को क्रेडिट, क्रेडिट को डेबिट। तो अपना तो ये क्रेडिट है ना, तो क्रेडिट को डाउन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, डेबिट। तो एंट्री क्या आ जाएगी, एंट्री क्या आ जाएगी, तो यहाँ पे जाके आपको एंट्री पास करनी पड़ेगी equity share capital account debit, ये फिफ्थ हो जाएगा, ठीक है। अमाउंट कितना है इक्विटी शेयर कैपिटल का, चार लाख। अब यहाँ पे अपने को समझना है कि चार लाख क्यों लिखा, ठीक है, ध्यान से सुनो।
Equity share of hundred is fully paid were reduce to thirty each. To बोला है, ये टू वर्ड याद रखना, मतलब सौ रुपये को आपको रिड्यूस टू, टू मतलब यहाँ पे मैंने मीनिंग समझाया था अगर याद होगा तो, टू का मतलब होता है वहाँ तक, वहाँ तक। तो आपको सौ रुपये को कहाँ तक रिड्यूस करना है, तीस रुपये तक करना है, मतलब नेट इफेक्ट कितना आएगा, तीस आएगा। तो इसका मतलब ये जो सौ रुपये वाला इधर है ना, इसको हटाओ यहाँ से और उसकी जगह तीस रुपया लेके आओ। आ रही है बात समझ में? तो हटाना है ना, तो एक क्रेडिट है, हटाएंगे तो क्या होएगा, डेबिट। तो इसलिए देखो एंट्री में क्या लिखा, equity share capital account debit at the rate rupees hundred four lakh. पूरा डेबिट कर दिया। क्यों पूरा डेबिट कर दिया? क्योंकि पूरे को हटा के, सौ रुपये को हटा के कितने का लेके आना है, थर्टी का लेके आना है ना, यहाँ बोला है ना डिनोमिनेशन ऑफ थर्टी ईच, तीस रुपये का लेके आओ। आ रही है बात समझ में? तो थर्टी का लेके आओ। तो थर्टी का लाएंगे तो यहाँ लिखना पड़ेगा ना, लाइबिलिटी में लिखना पड़ेगा। लाइबिलिटी क्या होता है, क्रेडिट होता है। तो हम लोग इसको क्या कर देंगे फिर, credit to equity share capital at the rate of rupees thirty, to में लिखेंगे। अब कंफ्यूजन बच्चों को यही होता है, डेबिट में क्यों लिखा, क्रेडिट में क्यों लिखा। डेबिट में क्यों लिखा, ध्यान से सुनो। डेबिट में इसलिए लिखा क्योंकि इक्विटी शेयर कैपिटल का एडजस्टमेंट है वो लाइबिलिटी में, और लाइबिलिटी क्रेडिट होता है। फिर हम लोग ने देखा वो रिड्यूस हो रहा है, तो कोई भी चीज़ रिड्यूस होती है तो अपोजिट जाने का, क्रेडिट का अपोजिट डेबिट, तो इसीलिए डेबिट किया। फिर एडजस्टमेंट में बोलता तीस रुपये का लेके आओ, मतलब ये पूरा हट गया। अब यहाँ पे क्रेडिट में अपने को तीस रुपये लिखना है, तो क्रेडिट में ऐड करना पड़ेगा ना, तो सेम इफेक्ट पास करना पड़ेगा ना, तो to equity share capital at the rate of thirty. अब थर्टी का अमाउंट कैसे आएगा? अगर सौ रुपया रिप्रेजेंट करता है चार लाख को, तो तीन कितना, तीस कितना, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, तो क्रॉस मल्टीप्लाई आएगा आपका एक लाख बीस हज़ार। देखो कैसा, तीस इंटू चार लाख डिवाइड बाय हंड्रेड आ गया एक लाख बीस। अब देखो ये टैली होता है ना, जैसे एक लाख और एक लाख टैली हुआ, पचास पचास टैली हुआ, प-, पाँच पाँच टैली हुआ, एक लाख पचहत्तर एक लाख पचहत्तर टैली हुआ, ये टैली नहीं हो रहा है। डिफरेंस कहाँ आ रहा है, इधर आएगा। कितने का डिफरेंस आएगा निकाल लो, दो लाख अस्सी का आएगा। कैसे, चार लाख माइनस एक लाख बीस कितना है, दो अस्सी। कोई भी अप और डाउन होएगा कहाँ से करते हैं हम लोग, कैपिटल रिडक्शन, सत्तर रुपये का रिडक्शन हो गया, बीइंग इक्विटी शेयर्स रिड्यूस्ड। आ रही है बात समझ में? इक्विटी शेयर्स और प्रेफरेंस शेयर्स में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन होगा, तो ये समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये एक दो क्वेश्चन मैं कराऊंगा, उसके बाद आपको थोड़ा और ग्रिप आ जाएगा। बाय द टाइम आप उसका जो मैंने नोट बना के डाला है उसको देखना बहुत ज़रूरी है, तभी जाके आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलो लास्ट एडजस्टमेंट करते हैं टेन परसेंट, लेकिन हाँ इसका पोस्टिंग कर लेते हैं कैपिटल रिडक्शन में। अब कैपिटल रिडक्शन को देखो, टू मतलब क्रेडिट होता है, तो ये क्रेडिट हुआ है, तो कैपिटल रिडक्शन के क्रेडिट में जाओ और लिखो by equity share capital. Amount कौन सा लिखने का, चार लाख लिखूं, दो लाख अस्सी लिखूं, एक लाख बीस। तो कैपिटल रिडक्शन के सामने कितना है, दो लाख अस्सी है, तो दो लाख अस्सी लिखने का।
अब बोलेंगे सर ये आपने टू कैपिटल रिडक्शन लिखा, बराबर है, तो कैपिटल रिडक्शन में कैपिटल रिडक्शन का नाम नहीं आता है, ये याद रखना। यहाँ पे हम लोग जहाँ जहाँ कैपिटल रिडक्शन लिखा है वही ले रहे हैं, लेकिन याद रखना जब पोस्टिंग करते हो ना लेजर में, तो कैपिटल रिडक्शन के अकाउंट में कैपिटल रिडक्शन का नाम नहीं आता, उसके अगेंस्ट में जो रहेगा वो नाम आता है। तो इक्विटी शेयर आएगा टू लाख एटी थाउजेंड। समझ में आई बात? यस और नो? एक लास्ट एडजस्टमेंट है वो कर लेते हैं तो और ग्रिप हो जाएगा। प्रेफरेंस शेयर्स है, प्रेफरेंस शेयर्स पहले चेक करो, एसेट की लाइबिलिटी है तो प्रेफरेंस शेयर्स आपकी लाइबिलिटी है। लाइबिलिटी क्या होती है? लाइबिलिटी क्या होती है? क्रेडिट होती है, बराबर। पहला फाइंड आउट कर लिया, अब फाइंड आउट करो अप है कि डाउन है। देखो ये भी रिड्यूस हुआ, सौ रुपये वाला है, रिड्यूस करना है थर्टीन परसेंट, पहले टेन परसेंट था, अब इसको थर्टीन परसेंट करना है और पचहत्तर रुपये वाले में करना है, टू है वहाँ तक करना है, बराबर, पचहत्तर रुपये तक करना है। तो इसका मतलब इसको हटाना पड़ेगा पूरा एक लाख को। तो ये क्रेडिट है ना, क्रेडिट को डाउन करना है तो अपोजिट जाने का। मैंने क्या कहा, कोई भी डाउन हो, डिक्रीज हो तो अपोजिट इफेक्ट, तो क्रेडिट का अपोजिट डेबिट, तो डेबिट करेंगे तो ten percent preference share capital account, next आपका आएगा ten percent preference share capital at the rate of ten, amount आ जाएगा आपका एक लाख जो दिया है। क्यों पूरा एक लाख हटाया? क्योंकि ये सौ रुपये का है, उसको पचहत्तर वाले में कन्वर्ट करना है, तो सौ को पूरा हटाना पड़ेगा। लाइबिलिटी है, क्रेडिट है, डाउन करेंगे तो डेबिट हो जाएगा, तो एक लाख डेबिट हो गया। उसकी जगह पे क्या लेके आना है, रिड्यूस टू थर्टीन परसेंट, उसको थर्टीन परसेंट पचहत्तर रुपये में कन्वर्ट करो। तो मैं क्या करूँगा, इधर पे to thirteen percent at the rate of पचहत्तर लिखूंगा और अमाउंट आएगा पचहत्तर हज़ार। क्योंकि सिंपल है ना, अगर सौ एक लाख है तो पचहत्तर कितना होगा, पचहत्तर हज़ार होगा। आ रही बात समझ में, है ना? क्रेडिट क्यों किया इसको, तो एकदम सिंपल है ना, ये टेन परसेंट प्रेफरेंस शेयर आपने हटा दिया तो अब ये स्पेस जो है ब्लैंक है, है कि नहीं है, ये ब्लैंक हो जाएगा। अब इसकी जगह पे पचहत्तर रुपये वाला लिखना है ना, अब लिखना है तो ये लायबिलिटी है, क्रेडिट है, तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा, मतलब आप करना पड़ेगा, तो क्रेडिट को क्रेडिट ही करेंगे, तो इसलिए यहाँ पे क्रेडिट में लिखा to thirteen percent preference share at the rate of seventy five. अब देखो ये टैली नहीं हो रहा है, टैली नहीं हो रहा तो डिफरेंस कितना आएगा, पच्चीस हज़ार का आएगा, है ना। एक लाख माइनस पचहत्तर हज़ार कितना आएगा, पच्चीस हज़ार। और कोई भी अप और डाउन होता है वो कहाँ से जाता है, कैपिटल रिडक्शन से, बीइंग प्रेफरेंस शेयर रिड्यूस्ड, ख़त्म। पोस्टिंग कर लेते इसकी, तो पोस्टिंग आप करोगे तो ये भी क्रेडिट हो रहा है, तो क्रेडिट में जाओ कैपिटल रिडक्शन के और लिखो by preference share capital, amount कितना आएगा कैपिटल रिडक्शन के सामने वाला पच्चीस हज़ार, तो पच्चीस हज़ार इधर लिख देंगे। हो गया, सब एडजस्टमेंट हो गया। देखो वन टू थ्री फोर सब हो गया। अब इसको क्लोज कर देने का, क्योंकि कैपिटल रिडक्शन क्लोज है तो क्लोज करो। एक एंट्री और निकल के आएगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है सेवेंथ वाली, वो आपको जब ये क्लोज करोगे ना कैपिटल रिडक्शन तब आता है। क्लोज करेंगे कैपिटल रिडक्शन, अगर इधर आया, इधर आया डिफरेंस तो उसको कैपिटल रिजर्व बोलेंगे, और अगर इधर आया तो उसको हम लोग बोलेंगे बाय गुडविल।
ठीक है, दोनों एक साथ नहीं आएगा, याद रखना, दोनों एक साथ नहीं आएगा, याद रखने का। तो सबसे पहले टोटल करेंगे तो ये देखो ये कितना टोटल है, ये 155 है, इसको टोटल करके देखो चार लाख अस्सी, तो चार लाख अस्सी दोनों साइड लिखेंगे, जो साइड बड़ा होता है वो लिखने का। अब चार लाख अस्सी में से ये सब अमाउंट माइनस करो, तो ये माइनस करेंगे तो आपको आंसर मिलेगा three lakh twenty five thousand. यहाँ पे डिफरेंस आएगा तो उसको लिखते हैं कैपिटल रिजर्व। एक ये लास्ट एंट्री बची है, तो एंट्री कैसे पास करने का, capital reduction account debit to capital reserve. क्यों? आप देखो ना, एक एंट्री उठाओ ना यहाँ की, कोई भी एंट्री उठाओ, इन्वेस्टमेंट उठा लो, चलो इन्वेस्टमेंट है, इन्वेस्टमेंट की एंट्री क्या पास किया आपने, कैपिटल रिडक्शन टू इन्वेस्टमेंट ना। तो जब इन्वेस्टमेंट इधर लिखा है और उसकी entry capital reduction to investment है, तो कैपिटल रिजर्व लिखा है तो उसका भी एंट्री ऐसे ही होगा ना, capital reduction to capital reserve. वो भी नहीं समझ में आता है तो ये टू है ना, तो एंट्री में ये टू में ही जाएगा। तो कैसी एंट्री होएगी, ध्यान से देखो, टू कैपिटल रिजर्व, तो ऊपर क्या आएगा, कैपिटल रिडक्शन, अमाउंट कितना आएगा, तीन लाख पच्चीस हज़ार। आंसर लिखने का बीइंग कैपिटल रिडक्शन क्लोज, खत्म, पूरा दस मार्क आपके हाथ में। आ रही है बात समझ में? ये पूरा क्वेश्चन देखो आपको दिख रहा है सामने, क्लियर है? तो ऐसे टाइप का क्वेश्चन आया था TYBCOM में टेन मार्क्स के लिए, तो आप इसको गो थ्रू करो। मैंने ट्राई किया है जितना सिंपल तरीके से कर सके, और भी बोर्ड के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जिससे आपका कोई भी डाउट रहेगा वो क्लियर हो जाएगा। तो जस्ट गो थ्रू इट, कुछ डाउट आएगा तो please comment and please like and subscribe for more videos. Thank you.